Statue of Unity Sardar Vallabh Bhai Patel, फिर अभी 75 वर्ष आज़ादी के, उसमें सबसे पहले प्रधानमंत्री जी ने रेड फोर्ट से नाम लिया सावरकर जी का। और अभी हमने देखा कि जो प्रतिमा आई बढ़िया सी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की। मैं आपसे जानना चाहता हूं, यू डू यू थिंक कि भारत अपना कैरेक्टर बदल रहा है, एक एक पोस्चर चेंज कर रहा है भारत, जहां वो ये कह रहा है कि मैं जो मेरा है उसको लेकर रहूंगा और लड़के लेना है तो लड़के लेके रहूंगा।
नहीं, देखिए, बात तो ऐसी है कि हम लोग तो पिछले करीब 60 साल तक ये मानते थे कि प्रतिमाएं 3-4 लोगों की लग सकती है, या एक परिवार की प्रतिमाएं लगनी चाहिए, एक परिवार के नाम। देखिए, उनका भी कंट्रीब्यूशन नकारता नहीं हूं मैं, जरूर है, लेकिन जिस प्रकार से देश में माहौल तैयार किया गया कि केवल इनके कारण, फिर नेताजी सुभाष चंद्र बोस कुछ नहीं है, फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल कुछ नहीं है। अब सरकार ये कहना चाहते हैं कि आप तो हो ही, लेकिन ये भी है, इनको भुलाकर भारत नहीं बनेगा। अगर सरदार वल्लभ भाई पटेल नहीं होते तो 542 रियासतें भारत में शामिल नहीं होती और ये अखंड भारत जो हम देखते हैं, ये भारत हमको नहीं दिखाई देता। अगर नेताजी सुभाष चंद्र बोस नहीं होते तो अंग्रेजों को भारत छोड़ने पर मजबूर नहीं होना पड़ता। जिस प्रकार से नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आजाद हिंद फौज के माध्यम से पहली बार भारत की धरती पर स्वतंत्र भारत का झंडा लहराया और उसके बाद एक प्रकार की जो आग पूरे भारत में लगी, इसके कारण अंग्रेजों को जाना पड़ा। महात्मा गांधी जी ने भारत छोड़ो का जो नारा दिया, उस नारे के बाद जिस प्रकार से भारत के अंदर एक आम आदमी भारत की स्वतंत्रता से जुड़ा, तो ऐसे कई लोग हैं कि जिनके कारण भारत को स्वतंत्रता मिली है। तो ऐसे समय उन लोगों को भी याद करें, न कि केवल 2-3 लोगों को या 4 लोगों को, जिनके हर गांव में हमने पुतले इससे पहले लगा दिए हैं, सरकार की सारी स्कीमों को उनके नाम दे दिए हैं और सरकार में उनके सिवा दूसरा कोई सरकार को दिखता नहीं, ऐसी परिस्थिति आए। तो मुझे ऐसा लगता है it is not reinventing, it is recognising. ये केवल हम रिकॉग्नाइज कर रहे हैं कि इन लोगों का भी उतना ही कंट्रीब्यूशन है।